नमस्कार, क्रांती ओरेसा में आपका स्वागत है। एक शेर और एक बाग अच्छी दोस्त थे और साथ में रहते थे। पास में ही एक साधू रहता था। एक दिन, बाग बोला, जब चंद्रमा छोटा होता जाता है, तो सर्दिया आने लगती है। शेर ने जवाब दिया, तुम मुर्खो, जब चंद्रमा बढ़ते-बढ़ते पूरी तरह से विक्सित हो जाता है, तब सर्दिया आती है। सही उत्तर जानने के लिए वे दोनों दोस्त साधू के पास गए। साधू बोला, चंद्रमा की किसी भी स्थिती में सर्दी हो सकती है, चाहे उसका आकार बर रहा हो और थ्वा कम रहा हो। सर्दी तो हवा की वज़र से होती है, अब चाहे वो पश्चम दिशा से आये, उत्तर दिशा से आये, या पूर्व दिशा से आये। इस प्रकार तुम दोनों ही सही हो। साधु ने यह भी बताया सबसे महत्वकून बात बिना जगले के और एकजुद होकर रहना है। उसके बाद दोनों अच्छे दोस्तों की तरह प्रसनता पूर्वक रहने लगे। मौसम तो आते जाते रहे पर उनकी दोस्ती हमेशा बनी रही।